नमस्कार, जय हिंद। Study Bharat में आपका स्वागत है। 21 फरवरी 2023 Evening shift के एग्जाम एनालिसिस के बारे में जानेंगे जानेंगे कैसा रहा आज का एग्जाम, टफ था या इजी। सो वीडियो के अंत तक देखते रहिए।
अगर आपको इस बार Ugc net exam की कम समय में सबसे बेस्ट तैयारी करनी है और पहली बार में एग्जाम क्वालिफाई करना है तो हमने लॉन्च किया है इंडिया का सबसे बेस्ट टेस्ट सीरीज पीडीएफ, जिसमें आपको मिलेंगे 5000 एमसीक्यूज जो कि बेस्ड है न्यू पैटर्न के ऊपर। तो PAPER 1 के टेस्ट सीरीज की कॉस्ट है ओनली 99 रुपीज़। पूरा पीडीएफ आपके व्हाट्सअप पे आएगा। पेपर 2 के ये सब्जेक्ट लिखे हैं, इनकी कॉस्ट है 99 रुपीज़। इसमें आपको fully updated complete test series आपके व्हाट्सएप पे दी जाएगी। तो जल्दी से इस नंबर पे कॉन्टैक्ट व्हाट्सअप करिए, आपको लिखना है 99 रुपीज़, आपको पूरी जानकारी यहाँ पे मिल जाएगी।
The CPU is essentially the brain of a CAD system, यानी कि कंप्यूटर का ब्रेन क्या है, सीपीयू है। सीपीयू की फुल फॉर्म क्या है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, ठीक है। It consist of an arithmetic and logic unit ALU, a control unit and various register, ठीक है। इसमें एएलयू है और C CPU often simply refer to as a processor. देखिए इसे सिंपली कई बार प्रोसेसर भी कहा जाता है। तो सीपीयू की फुल फॉर्म बता दी, सीपीयू क्या है वो बता दिया, तो ऐसा क्वेश्चन था। उसके बाद देखिए स्वयं क्या है, स्वयं की फुल फॉर्म देख लीजिए क्या है। इसके ना मैच दी कॉलम का क्वेश्चन था, मैच करना था लेकिन वो पता नहीं था, लेकिन आपको मैं स्वयं बता रहा हूँ क्या है। Study webs of active learning of for young aspiring minds, यानी कि स्वयं की फुल फॉर्म है। ये क्या है, ये एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आप डिजिटल अपना कोर्स कर सकते हैं, ऑनलाइन कोर्स कर, कोर्स कर सकते हैं। ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, ठीक है। जैसे होता है ना कि जैसे गांव है, स्कूल, जैसे गांव है, शहर है, वहाँ पे क्या है, डिजिटल डिवाइड है। शहर क्या है, इंटरनेट वहाँ पे ज़्यादा है, गांव में नहीं है। लेकिन उसी को दूर करने के लिए गवर्नमेंट ने क्या है कि स्वयं को शुरू किया है कि ताकि सभी बच्चे ऑनलाइन एजुकेशन ले पाएँ। सो नंबर थ्री पे देखिए क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन है, three man four women six children can complete a work in seven days. A woman does double the work a man does and a child does half the work a man does. How many women alone can complete this work in seven days? यानी कि देखिए तीन पुरुष हैं, तीन, तीन पुरुष हैं, चार महिलाएं हैं, छः बच्चे हैं, किसी काम को सात दिन में पूरा करते हैं, ठीक है। एक पुरुष जितना काम करता है एक महिला उससे दुगना काम करती है, और एक बच्चा एक आदमी के काम का आधा काम करता है। यानी कि यहाँ पे है आदमी और औरत उससे डबल काम करती है और बच्चा उसे आधा काम करता है, ठीक है। So how many women alone can complete this work in seven days. हमें किसका निकालना है, वुमेन का सात दिन में कितना काम करती है। तीन जने काम करते हैं, मैन, वुमेन और चिल्ड्रन। मैन वुमेन को साइड करके हमें वुमेन का निकालना है कि वो कितने दिन में कंप्लीट करते हैं सेवन डेज में काम, ठीक है। सो यहाँ पे देखिए गिवन है time taken by three man four women six children to complete the work in seven days, ठीक है। यानी कि तीन आदमी हैं, चार औरतें हैं और छः बच्चे हैं, सात दिन में करते हैं। A man does the double work compare to a man, ठीक है। A woman does double work compare to a man. A child does have, a child does half work compare to a man, ठीक है। यहाँ पे रेशो देख लेते हैं मैन वुमेन की। देखिए यहाँ पे वन रेशो टू है, ठीक है। ये वाला ये क्यों है, क्योंकि देखिए आदमी एक है, ठीक है, आदमी एक है और वुमेन कितनी है, दो है। यानी कि अगर आदमी एक काम करेगा वुमेन दो काम करेगी, ठीक है। और चाइल्ड और मैन का देख लीजिए कि जितना चाइल्ड काम करेगा, यानी कि चाइल्ड एक काम करेगा, आदमी उससे दुगना करेगा। यहाँ पे ये बताया गया है कि जितना आदमी काम करता है उससे छोटा बच्चा जो है वो आधा काम करता है, लेकिन हम क्या लेंगे, हाफ नहीं लेंगे, हम लेंगे डबल। हम लेंगे कि बच्चा जितना काम करेगा चाइल्ड, आदमी उससे दुगना करेगा, बात एक ही है, ठीक है। तो यहाँ पे मैन वुमेन की कितनी आ जाती है वन रेशो टू, और चाइल्ड और मैन की आ जाती है वन रेशो टू। कैलकुलेशन करते हैं देखिए, तो यहाँ पे एफिशिएंसी निकालते हैं मैन वुमेन और चाइल्ड की, वो आ जाती है two ratio four ratio one, ठीक है। ये एफिशिएंसी आ गई two ratio four ratio one. Two मतलब मैन की, फोर मतलब वुमेन की, चाइल्ड की एक, ठीक है। तो इसे फिल कर देंगे यहाँ पे, ठीक है। हम यहाँ पे इसे फिल कर देंगे, इसमें three man four women six child है, ठीक है। तो थ्री मैन, मैन की जगह पे देखिए यहाँ पे थ्री मैन है, मैन की जगह टू आ जाएगा ये वाला, और फोर वुमेन फोर ये वाला यहाँ पे आ जाएगा, और एक यहाँ पे ये आ जाएगा। तो हमारे पास क्या आया थ्री इंटू टू, ठीक है, हमारे पास आया three into two plus four into four plus six into one, और हमने मल्टीप्लाई कर दिया सेवन से। हमने क्या किया, हमने इसमें यानी कि जो ये वाला पोर्शन था हमारा, ये वाला, इसमें हमने इस रेशो को डाल दिया, टू डाल दिया इसमें, फोर डाल दिया इसमें, एक डाल दिया इसमें। क्यों? क्योंकि हमने यहाँ पे रेशो निकाली है एफिशिएंसी की, ठीक है। तो मल्टीप्लाई करके सब आया one ninety six upon four into seven, यानी कि ये देखिए ये वाला जो है वो कैसे आया, ये वाला वो कैसे आया, ठीक है, ये ऐसे आ गया, ठीक है। इसको सॉल्व किया, हमारे पास आ गया सेवन, ठीक है। तो राइट आंसर है सेवन। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the main aim of NEP 2020? National education policy 2020 का मेन एम क्या है? इंडिया एक ग्लोबल नॉलेज सुपर पावर, यानी कि इंडिया को नॉलेज सुपर पावर बनाना, ये है नेशनल एजुकेशन पॉलिसी का एम। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, the profit earn by selling a chair for rupees seven fifty is one point two the loss incurred when the same chair was sold for rupees hundred, what is the cost price of a chair? यानी कि एक कुर्सी को सात सौ बावन रुपये में बेचने पर अर्जित लाभ उस कुर्सी को चार सौ रुपये बेचने पर हुए नुकसान का एक पॉइंट दो गुना है। कुर्सी की लागत क्या है? देखिए यहाँ पे बताया गया है कि कुर्सी को बेचा सात सौ बावन रुपये में, यानी कि लाभ हमें नहीं पता कितना हुआ, लेकिन अगर उस कुर्सी को चार रुपये में बेचा गया, ठीक है, उसका नुकसान हो गया एक पॉइंट दो गुना। तो कुर्सी की लागत कितनी है, ठीक है, यहाँ पे बेचने का बताया है, लागत नहीं बताई, ठीक है। देखिए दो चीज़ें होती हैं, सीपी होता है कॉस्ट प्राइस, एक होता है एसपी यानी कि सेलिंग प्राइस। सेलिंग प्राइस हमारे पास है लेकिन हमें कॉस्ट प्राइस नहीं पता। सो देखिए यहाँ पे हम कर लेते हैं, सीपी को हमने मान लिया एक्स, यानी कि क्रय मूल्य जिसे कहते हैं हिंदी में, तो कॉस्ट प्राइस को मान लिया एक्स, तो बेचा कितने में है, ये हमारा है एसपी, यानी कि सात सौ बावन में से हमने एक्स माइनस कर दिया, यानी कि सात सौ बावन का बेचा, हमें पता नहीं है कि कॉस्ट प्राइस कितनी, हमने एक्स मान लिया, सात सौ बावन माइनस एक्स हो गया is equal to, ठीक है, one point two, one point two क्या आया, जो उसका लॉस था वो हमने वहाँ पे वन पॉइंट टू लिखा और ब्रैकेट में लिख दिया एक्स, एक्स मैंने सी पी माइनस चार सौ, एक्स यहाँ पे है, एक्स यहाँ पे है, इसका मतलब क्या है सात सौ बावन माइनस जो लागत मूल्य है वो और एक्स माइनस चार सौ लागत मूल्य माइनस चार सौ, इसको सॉल्व किया सेवन सात सौ बावन को एक्स के साथ और इसको इसके साथ, ठीक है। एक्स वाली जो रकम है वो एक साइड आ जाएगी, ठीक है, और ये वाली एक साइड आ जाएगी, ठीक है। तो सॉल्व करने के बाद ये आता है इतना, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे मेन बात क्या है, बारह सौ बत्तीस कैसे आया, देखिए सात सौ बावन के आगे क्या है प्लस, ठीक है, ये है माइनस, ठीक है। तो अगर ये यहाँ पे जाएगी, ठीक है, अगर यहाँ पे जाएगी तो ये निशान चेंज हो जाएगा, यहाँ पे गया प्लस था ये माइनस हो गया, ठीक है, सात सौ बावन, ठीक है, सात सौ बावन, तो माइनस माइनस होता है प्लस, चार सौ अस्सी और सात सौ बावन का प्लस किया तो आ गया बारह सौ बत्तीस। तो ये इसका राइट आंसर आया पाँच सौ साठ रुपये, यानी कि पाँच सौ साठ रुपये, फाइव सिक्सटी रुपीज़ क्या था उसका, वो उसकी कॉस्ट प्राइस थी, ठीक है। So next question, last question है ये वाला। देखिए आज इतने ही क्वेश्चन पता चल पाए हैं। सो लास्ट क्वेश्चन है, assignment method of a teaching is a combination of which of the following, इनकी शिक्षण की समुदेशन विधि निम्नलिखित में से किसका संयोजन है, यानी कि देखिए जो असाइनमेंट मेथड है टीचिंग का वो किसका कॉम्बिनेशन है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे ये पॉइंट दिए हैं, restricting method, lecture cum demonstration project या लेक्चर मेथड। अब देखिए इसका राइट आंसर है lecture cum demonstration method and laboratory method, यानी कि व्याख्यान सह निर्देशन विधि और प्रयोगशाला विधि। अब देखिए असाइनमेंट में क्या है, जब देखिए टीचिंग में असाइनमेंट बनाने के लिए दी जाती है कॉम्बिनेशन वो किसका होता है, डेमोन्स्ट्रेशन का, ठीक है, लेक्चर का डेमोन्स्ट्रेशन और लेबोरेटरी का। अब देखिए कोई असाइनमेंट बनाई जाती है, पहले समझाया जाता है लेक्चर के जरिए, फिर उसको वैलिड करने के लिए लेबोरेटरी मेथड के द्वारा यूज़ किया जाता है, तो ये असाइनमेंट मेथड इससे बनता है। अगर आप साइंस के सब्जेक्ट की बात करें तो वहाँ पे असाइनमेंट आपको बनाई जाती हैं, तब लेबोरेटरी मेथड यहाँ पे यूज़ होता है। सो आप देख सकते हैं यहाँ पे इसका सोल्यूशन है, ठीक है। तो ये थे आज के क्वेश्चन।